हेलो दोस्तों, welcome back to another study session. तो आज हम कवर करेंगे Geography के चैप्टर वन Resources and Development का Part 2, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट, एजेंडा 21, अर्थ समिट और रिसोर्स कंजर्वेशन, इन सभी टॉपिक्स के बारे में हम पढ़ेंगे। तो आप लोगों की तरफ से, खासकर दिव्यांश की तरफ से मुझे बहुत कमेंट्स आ रहे थे कि मैं और सब्जेक्ट्स की भी वीडियोस बनाऊं, क्योंकि राइट now तो मैं हिंदी वीडियोस ही कवर कर रही थी काफ़ी टाइम से। तो आज हम Geography कवर कर लेते हैं। Let's get started. तो आप सभी जानते हैं कि रिसोर्सेज हमारी लाइफ के लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं। हम रिसोर्सेज को अपनी डेली लाइफ में कितना यूटिलाइज़ करते हैं। तो माना तो ये जाता है कि रिसोर्सेज नेचर के फ्री गिफ्ट्स हैं, इसीलिए जो ह्यूमन बींग्स हैं वो बिना कुछ सोचे समझे रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। इसके कारण हमें बहुत सी प्रॉब्लम हुई है जो कि यहाँ नीचे लिखी गई हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम है डिप्लीशन की। रिसोर्सेज ख़त्म होते जा रहे हैं, कुछ ही लोगों के हाथ आते हैं और दूसरों के लिए एक सपना बनकर रह जाते हैं। दूसरी दिक्कत है एक्यूमुलेशन की, यानी रिसोर्सेज कुछ ही लोगों के पास इकट्ठे रहते हैं और वो अमीर बन जाते हैं, जिनके पास नहीं होते वो गरीब। इसके कारण हमारी सोसाइटी दो ग्रुप्स में डिवाइड हो चुकी है, रिच एंड पुअर, केवल और केवल रिसोर्सेज की वैल्यू के कारण। तीसरी बात आती है इकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स की। बिना सोचे समझे रिसोर्सेज का यूज़ किया जाता है, ये नहीं देखा जाता कि इन्वायरमेंट पर भी गलत असर पड़ता है। इसकी वजह से global warming, ozone layer depletion, pollution और लैंड डिग्रेडेशन जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसी के कारण ये ज़रूरी हो गया है कि सारे रिसोर्सेज का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, ताकि हम एक सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ, यानी एक लंबे समय के लिए गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ और ग्लोबल पीस के साथ अर्थ पर रह सकें। क्योंकि अगर इस तरह हम रिसोर्सेज का गलत यूज़ करते रहे तो हमारे फ्यूचर के लिए ये डेंजरस हो सकता है। इसी कारण रिसोर्स प्लानिंग और सस्टेनेबल डेवलपमेंट ज़रूरी है। Now the question arises that what is sustainable development. इस टर्म का मीनिंग है कि जो आज के टाइम में तरक्की हो रही है, टेक्नोलॉजिकली डेवलपमेंट हो रही है, वो बिना नेचर को नुकसान पहुंचाए और फ्यूचर जनरेशन्स की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए की जाए, यानी इन्वायरमेंट और फ्यूचर जनरेशन्स के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो और प्रेजेंट टाइम में भी डेवलपमेंट होती रहे। तो अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि what is meant by sustainable development और आखिर ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। गाइज, सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये भी इंश्योर करता है कि रिसोर्सेज का मिसयूज़ ना हो, इसलिए रिसोर्स प्लानिंग में भी इसको ध्यान में रखा जाता है। अब बारी आती है रियो डी जेनेरो की, ब्राज़ील के अर्थ समिट की, जो कि 1992 में हुआ था। समिट यानी गैदरिंग, सम्मेलन। तो ये सबसे पहला इंटरनेशनल अर्थ समिट था जिसमें करीब 100 कंट्रीज़ के हेड्स ने हिस्सा लिया था। इसमें उन्होंने कई प्रॉब्लम्स डिस्कस की थी, जैसे कि environmental protection and socio economic development. इन सभी असेंबल्ड लीडर्स ने मिलकर एक डिक्लेरेशन साइन किया और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल को अचीव करने के लिए एजेंडा 21 भी अडॉप्ट किया।
सो, आखिर इस एजेंडा में ऐसा क्या था? Guys, agenda means a plan और एन ऑर्डर। तो ये एजेंडा 21 एक ऐसा डिक्लेरेशन था जिसमें अर्थ समिट के वर्ल्ड लीडर्स ने साइन किया था at U N C E D. This means United Nations Conference on Environment and Development that took place at Rio in Brazil as we discussed above. इसका एम था ग्लोबली सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करना। इस एजेंडा में कई और इश्यूज़ को भी कवर किया गया था, जैसे इन्वायरमेंटल डैमेज, पोवर्टी यानी गरीबी और डिजीजेस। इसका एक मेजर ऑब्जेक्टिव ये भी था कि हर लोकल गवर्नमेंट अपना खुद का एक एजेंडा 21 भी अडॉप्ट करे। अब हम आते हैं रिसोर्स प्लानिंग पर, जो कि रिसोर्सेज के जुडिशियस यूज़ यानी प्रॉपर सूटेबल यूज़ के लिए ज़रूरी है। इंडिया में तो खासकर इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि हमारे यहाँ रिसोर्सेज की एक लार्ज वैरायटी अवेलेबल है। तो दोस्तों, ऐसे कई प्लेसेस हैं जहाँ कुछ रिसोर्सेज मिलते हैं तो कुछ नहीं मिलते। कुछ रीजन्स में तो इतनी अवेलेबिलिटी है कि उन्हें हम सेल्फ सफिशिएंट भी मान सकते हैं, पर कुछ रीजन्स में बहुत शॉर्टेज है। जैसे कि झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में मिनरल्स और कोल डिपॉजिट्स मिलेंगे। वहीं अरुणाचल प्रदेश में वाटर रिसोर्सेज तो खूब हैं, पर इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट यानी बेसिक सर्विसेज जैसे ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग वगैरह इतनी अवेलेबल नहीं है। ऐसे ही रहा राजस्थान, जिसकी लोकेशन के कारण सोलर और विंड एनर्जी तो बहुत है, पर वाटर रिसोर्स नहीं। ऐसे ही लद्दाख का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो ऐसे में सभी लोगों की नीड्स को पूरा करने के लिए रिसोर्स प्लानिंग की ज़रूरत है, फिर चाहे वो नेशनल लेवल हो, स्टेट, रीजनल या लोकल लेवल ही क्यों ना हो। Now let us discuss resource planning in India. तो ये रिसोर्स प्लानिंग भी कोई ईजी प्रोसेस नहीं है guys. In fact it is a very complex one. This mainly includes three steps. पहला स्टेप क्या है? पूरी कंट्री में जितने भी रिसोर्सेज हैं उनकी आइडेंटिफिकेशन करना और उनकी इन्वेंट्री यानी रिकॉर्ड्स मेंटेन करना। इसमें सर्वेज होते हैं, मैपिंग होती है और रिसोर्सेज की क्वालिटी और क्वांटिटी को लेकर एस्टिमेशन और मेजरमेंट होती है। सेकेंड स्टेप क्या है? प्लानिंग का एक स्ट्रक्चर बनाना जिसमें प्रॉपर टेक्नोलॉजी, स्किल और इंस्टीट्यूशनल सेटअप हो ताकि रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान लागू हो सके। थर्ड स्टेप आता है रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान्स को ओवरऑल नेशनल डेवलपमेंट के साथ लेकर चलना और मैच करना। So this is how resource planning is done and you must know कि इंडिया इसके बारे में हमेशा काफ़ी सीरियस रहा है। इंडिपेंडेंस के तुरंत बाद ही इस गोल के लिए 5 ईयर प्लान हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने लॉन्च किया था। अब आप लोग एक चीज़ नोट कीजिए कि रिसोर्सेज तो ज़रूरी हैं डेवलपमेंट के लिए, पर साथ-साथ प्रॉपर टेक्नोलॉजी और इंस्टीट्यूशंस भी होने चाहिए, नहीं तो ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो पाएगी। हमारी अपनी कंट्री में कई ऐसे रीजन्स हैं जो कि रिसोर्स रिच तो हैं पर इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, यानी गरीब माने जाते हैं, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश। इसी के अपोजिट कुछ ऐसे रीजन्स हैं जो कि रिसोर्सेज में तो पुअर हैं पर इकोनॉमिकली डेवलप्ड हैं, जैसे कि चेन्नई और बेंगलोर।
तो अब यहाँ पर एक टर्म आया है हिस्ट्री ऑफ कॉलोनाइजेशन। तो कॉलोनाइजेशन में क्या होता है कि एक नेशन दूसरे नेशन पर कब्जा कर लेता है इकोनॉमिक गेन के लिए, जैसे कि ब्रिटिशर्स ने इंडिया के साथ किया। तो खुद हमारी हिस्ट्री इस बात को रिवील करती है, प्रूव करती है कि कॉलोनीज़ के मेन अट्रैक्शंस उनके रिसोर्सेज थे, जिसके कारण फॉरेन इन्वेडर्स यहाँ आते थे। कॉलोनाइजिंग कंट्रीज़ जैसे इंग्लैंड टेक्नोलॉजिकली डेवलप्ड थे, इस कारण हमारे रिसोर्सेज एक्सप्लॉइट कर पाए और हम पर राज कर सके। सो दिस एक्चुअली प्रूव्स कि रिसोर्सेज भी हमारे डेवलपमेंट में तभी कंट्रीब्यूट कर पाएंगे जब हमारे पास प्रॉपर टेक्नोलॉजी हो और इंस्टीट्यूशंस हों। इसका एग्जाम्पल खुद इंडिया भी है, जहां डेवलपमेंट का मतलब केवल अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज नहीं है, साथ में टेक्नोलॉजी, ह्यूमन रिसोर्सेज और बेटर एक्सपीरियंस भी है। Now let's discuss conservation of resources. तो कोई भी एक्टिविटी हो, रिसोर्सेज तो चाहिए। जैसे अगर आपको पढ़ना है तो आपको रिसोर्सेज चाहिए, जैसे कि बुक्स, पेपर, पेन और ऑनलाइन स्टडी मटेरियल। पर लेकिन इनके ओवर कंजम्पशन और एक्सप्लॉयटेशन से भी कई प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए रिसोर्स कंजर्वेशन यानी रिसोर्सेज बचाना बहुत ज़रूरी है। इसके बारे में पहले के लीडर्स ने भी बहुत सोचा था। गांधी जी ने खुद कहा था कि there is enough for everyone's need and not for anybody's greed. मतलब सबकी ज़रूरतें पूरे करने के लिए रिसोर्सेज तो हैं, पर सबके लालच को पूरा करने के लिए, इनफैक्ट किसी के भी लालच को पूरा करने के लिए रिसोर्सेज नहीं हैं। इस तरह से उन्होंने ग्लोबल लेवल पर अपनी बात रखी और कहा कि ग्रीडी, सेल्फिश लोग और मॉडर्न टेक्नोलॉजी रिसोर्सेज को ख़त्म करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। वो मास प्रोडक्शन यानी बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन के खिलाफ थे और चाहते थे कि लोग खुद प्रोडक्शन करें जिससे गरीबी मिटे। तो आज हम बस इतना ही पढ़ेंगे। पार्ट थ्री में हम लैंड रिसोर्सेज के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इस चैप्टर की PDF फाइल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप चाहे तो वहाँ से इसे एक्सेस कर सकते हैं। गाइस, अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी तो hit the like button, comment and share as much as you can. We are just a few more to being 100. Thanks to all of you for your love and support. Bye bye guys, will surely bring something new for you later. Thanks for watching.